ठीक है बच्चों, यहाँ पे ये तक क्लियर हो गया, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब क्या है कि जैसे ना हम लोग फाइनली हमारे पास फॉर्मूला क्या आया, फाइनली हमारे पास फॉर्मूला आया sine inverse x plus sine inverse y is equals to this when x square plus y square is less than equals to 1 and this when x square plus y square is greater than equals to 1। और जैसा मैंने बोला इक्वालिटी का साइन तुम ऊपर नीचे कहीं भी लगा सकते हो, ठीक है। अब क्या है कि जैसे तुम इस फॉर्मूले का ना ये राइट हैंड साइड देखो, साइन इनवर्स के साथ क्या लिखा है, साइन इनवर्स के साथ एक्स भी पॉजिटिव है, ये हमने स्टार्टिंग में ही अज्यूम किया है, ये पॉजिटिव स्क्वायर रूट है तो ये भी पॉजिटिव नंबर है, ये भी पॉजिटिव नंबर है। तो इसका क्या मतलब है कि साइन इनवर्स के अंदर पॉजिटिव लिखा है, तो साइन इनवर्स के अंदर अगर पॉजिटिव लिखा है तो वो एंगल क्या जनरेट करेगा, एंगल जनरेट करेगा between 0 to pi by 2। Sine inverse function का कर्व कैसा होता है, यही होता है ना, ऐसे ही होता है ना साइन इनवर्स का कर्व। किसी भी inverse trigonometric function का आर्गुमेंट अगर पॉजिटिव है तो हमेशा 0 से पाई बाई टू के बीच में ही एंगल प्रोड्यूस करता है। ये 0 है हमारा, ये हमारा 1 हो गया, ये हमारा क्या हो गया पाई बाई टू, ये क्या हो गया माइनस वन, ये क्या हो गया माइनस पाई बाई टू, ठीक है। तो देख लो अगर हमारा साइन एक्स का आर्गुमेंट को पॉजिटिव लोगे तो फिर क्या होगा, वो जो एंगल प्रोड्यूस करेगा 0 टू पाई बाई टू। तो इसका क्या मतलब है, 0 टू पाई बाई टू एंगल का क्या मतलब है कि एक्यूट एंगल प्रोड्यूस करेगा। तो यहाँ पे देखो तुम राइट हैंड साइड देखो, राइट हैंड साइड में क्या लिखा है, पॉजिटिव नंबर लिखा है। तो इसका मतलब क्या है कि जो, अ, सॉरी हाँ राइट हैंड साइड जो है ये एक एक्यूट एंगल है, ठीक है, ये एक्यूट एंगल है। तो इसका मतलब ये sine inverse x plus sine inverse y ये भी एक्यूट एंगल है। तो sine inverse x plus sine inverse y acute angle है। तो ये जो कंडीशन दे रखा है ना, ये एक्चुअल एक्यूट एंगल का कंडीशन दे रखा है। अगर जब भी साइन इनवर्स में तुम्हारे पास ऐसे दो वैल्यूज लिखी हो, sine inverse alpha plus sine inverse beta, ठीक है, और अगर alpha square plus beta square less than equals to one आ जाए तो इसका मतलब होगा कि sine inverse alpha plus sine inverse beta जो है वो एक्यूट है। क्या मैं बोल रहा हूं ये बता रहा हूं। अगर तुम्हारे पास दे रखा है साइन इनवर्स अल्फा और प्लस साइन इनवर्स बीटा, तो ये क्या है, ये तो एक एंगल है ना, ये भी एक एंगल है, तो इसका सम भी क्या होगा, एक एंगल होगा, यही तो होगा। अगर हम मिल गया alpha square plus beta square less than equals to one, तो उसका मतलब क्या है कि ये जो दोनों एंगल का जो सम है ना, ये एक्यूट है। ये क्या है, एक्यूट है, ठीक है।
अब देखो क्या है, ये तो आगे बात समझ में। अब तुम राइट हैंड साइड में आओ। राइट हैंड साइड में क्या है, ऑब्ट्यूज एंगल पाई में से एक एक्यूट एंगल सब्ट्रैक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो अगर तुम पाई में से एक्यूट एंगल सब्ट्रैक्ट कर दोगे, ठीक है, तो हमें क्या मिलेगा, ठीक है, तो पाई में से एक्यूट एंगल सब्ट्रैक्ट करोगे तो एंगल हमेशा ऑब्ट्यूज मिलेगा। देख लो 180 में से कोई भी एक्यूट एंगल सब्ट्रैक्ट करो तो ऑब्ट्यूज मिलेगा। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जो लिखा है ना sine inverse x plus sine inverse y, ये हमारा एक ऑब्ट्यूज एंगल है। तो ऑब्ट्यूज एंगल पहचानने का क्या है, ये है कंडीशन। अगर तुम्हारे पास ऐसे लिखा हो, यहाँ पे लिखा हो कि sine inverse x plus sine inverse y, ऐसे लिखा हो, यहाँ पे लिखा हो, या बीटा लिखा हो या अल्फा लिखा हो, तो ये एक एंगल ए हो गया, ये एंगल बी हो गया। अब मैं बोलूं कि ए प्लस बी एक्यूट है, एक्यूट है या ऑब्ट्यूज है बताओ, ये एक्यूट एंगल है या ऑब्ट्यूज एंगल है बताओ। तो इसके लिए तुम क्या करोगे, इसके लिए सिंपली तुम alpha square plus beta square calculate करोगे। अगर ये greater than equals to one आ गया, अच्छा equals to one, equals to one पे तो पाई बाई टू हो जाएगा, तो वन को हटा दे रहा। अगर ग्रेटर देन वन आ गया तो इसका सम, मतलब sine inverse alpha plus sine inverse beta का जो सम होगा वो क्या होगा हमारा, वो ऑब्ट्यूज आ जाएगा। और alpha square plus beta square less than one आया तो क्या होगा, एक्यूट होगा, ठीक है। ये भी बात आ गई समझ में। तो यही बोला जा रहा है कि sine inverse two by three plus sine inverse four by five is acute और ऑब्ट्यूज। बताओ ये एक्यूट है या ऑब्ट्यूज है। तो यहाँ पे अल्फा का काम क्या कर रहा है टू बाई थ्री, या फिर ऐसे बोलो कि एक्स का काम क्या कर रहा है टू बाई थ्री, बीटा का काम क्या कर रहा है फोर बाई फाइव। तो हमने क्या किया alpha square plus beta square, तो ये क्या हो गया four by nine plus sixteen by five किया, तो हमें क्या मिल गया ये two forty four by twenty five, ये टू ट्वेंटी फाइव। तो numerator is less than denominator, ये numerator is greater than denominator, तो ये हमारा क्या है ग्रेटर देन वन। तो ग्रेटर देन वन इसका मतलब कि ये जो sine inverse two by three plus sine inverse four by five is a obtuse angle, ये हमारा ऑब्ट्यूज एंगल हो गया। अब अगर मैं बोलूं कि इसको तुम, ये साइन इनवर्स का दो टर्म है, इसको एक सिंगल साइन इनवर्स में लिखो तो ऑब्ट्यूज एंगल के लिए तो ये वाला फॉर्मूला यूज होगा, pi minus this x square plus y square अगर ग्रेटर देन वन आएगा तो फिर तो ये फॉर्मूला यूज होगा ना। तो इसको हम फिर कैसे लिख सकते हैं, sine inverse two by three plus sine inverse four by five को कैसे लिखते हैं, pi minus sine inverse x का काम कर रहा है टू बाई थ्री, वाई का काम कर रहा है फोर बाई फाइव, तो क्या हो जाएगा two by three root under one minus y square, तो वाई क्या है फोर बाई फाइव का whole square plus y into root under one minus x square, तो four by five root under one minus x का मतलब टू बाई थ्री का होल स्क्वायर। इसको कैलकुलेट करते करते सब कट पिट के कैलकुलेट होते हुए क्या आ जाएगा six plus four root five by fifteen, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। Sine inverse two by three plus sine inverse four by five को हमने एक सिंगल साइन इनवर्स के टर्म में लिख दिया।
ठीक है, अब यहाँ पे कुछ फॉर्मूलाज हैं सेम लॉजिक से, जैसे अभी हमने साइन इनवर्स प्रूफ किया है ना, सेम लॉजिक से फॉर्मूला आ जाएँगे। अब इसे हमें याद रखना है, ठीक है। तो जैसे sine inverse x plus sine inverse y, ये फॉर्मूला तो हमने अभी प्रूफ किया है, ये वाला फॉर्मूला तो अभी हमने प्रूफ किया है। तो और tan inverse x plus tan inverse y, इसका वैल्यू क्या होता है? जैसे देखो टैन इनवर्स में भी ना दो फॉर्मूलाज होंगे, because tan inverse a plus tan inverse b में दो फॉर्मूलाज होंगे, और टैन इनवर्स ये एक बोल रहा हूँ, tan inverse x plus tan inverse y में दो फॉर्मूलाज होंगे, और tan inverse x minus tan inverse y में एक ही फॉर्मूला होगा। क्यों? Because अगर इसे हमने ए बोला, इसे बी बोला, तो ए प्लस बी का रेंज क्या है? ए प्लस बी का रेंज तो जीरो से पाई है, तो जीरो से पाई है जो टैन इनवर्स के प्रिंसिपल रेंज में नहीं है, तो इसका मतलब वहाँ पे फिर दो फॉर्मूलाज आएँगे। जब हम लोग ये वाला काम करेंगे ना, ये स्टेप फॉर्मूला कहाँ से दो आया है? यहाँ से आया ना दो फॉर्मूला, ये स्टेप लेने पे आ गया ना दो फॉर्मूला, स्टेप थर्ड लिया जो हमने साइन इनवर्स लिया, यहाँ से आ गया ना दो फॉर्मूला। क्यों? Because A plus B का रेंज यहाँ पे जीरो से पाई था, तभी तो हमने इसे अलग अलग किया, because principal range में नहीं आ रहा था। ठीक है, तो a plus b tan inverse का प्रिंसिपल रेंज क्या होता है? Minus pi by two to pi by two. तो ये tan inverse x plus tan inverse y, ये तो जीरो से पाई के बीच में है, तो फिर यहाँ पे दो फॉर्मूला आएँगे। पहला फॉर्मूला क्या होगा? Tan inverse x plus y upon one minus x y, इसका कंडीशन क्या है? When x y is less than one, और यहाँ पे इस बार पाई प्लस आ जाएगा, pi plus tan inverse x plus y upon one minus x y, कब? जब x y greater than one होगा। और पाई बाई टू कब होगा? When x y is equals to one. ठीक है, because obvious सी बात है यहाँ पे एक्स वाई में वन कंसीडर नहीं कर सकते, बट डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा तो अनडिफाइंड हो जाएगा। तो वन को हमने अलग से ले लिया। अगर एक्स और वाई का वैल्यू वन है, एक्स इंटू वाई वन है, तो इसका वैल्यू पाई बाई टू हो जाएगा, tan inverse x plus tan inverse y. ये सिंपल सा है। जैसे मैंने क्या बोला कि tan inverse x plus tan inverse y का वैल्यू क्या हो जाएगा? पाई बाई टू हो जाएगा। कब हो जाएगा? When x y is equals to one. ये इसका लॉजिक क्या है कि अगर एक्स वाई वन के इक्वल है तो यहाँ से वाई क्या हो जाएगा? वन अपॉन एक्स। एक्स तो हमारा पॉजिटिव है, तो हम लोग क्या लिख सकते हैं? Tan inverse x plus y को क्या लिख सकते हैं? Tan inverse one upon x is फिर इसको क्या लिख सकते हैं? टेन इनवर्स एक्स। और हमें पता है tan inverse one upon x क्या होगा? कॉट इनवर्स एक्स। और फिर हमें पता है कि tan inverse x plus cot inverse x क्या होता है? पाई बाई टू। यहाँ से आ जाएगा।
इस फॉर्मूले को याद कर लो। टेन इनवर्स एक्स में दो फॉर्मूलाज होंगे। साइन इनवर्स में ये तो ए प्लस बी है ना, ये ए है, ये बी है, ये ए है, ये बी है, तो ए प्लस बी का रेंज जीरो से पाई है। इसमें साइन इनवर्स और टेन इनवर्स में दो फॉर्मूला आ जाएँगे, बट कॉस इनवर्स में एक ही फॉर्मूला होगा, because ये वाला जब स्टेप हम यूज करेंगे ना कॉस इनवर्स में, ये स्टेप नंबर थ्री, ये जब यहाँ पे डालेंगे कॉस इनवर्स कॉस, तो ए प्लस बी तो जीरो से पाई के बीच में, तो जीरो से पाई के बीच में हो तो कॉस इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज होता है जीरो से पाई, तो direct cos inverse cos cancel हो जाएगा। तो यहाँ से क्या होगा हमारे पास, यहाँ से cos inverse x plus cos inverse y में एक ही फॉर्मूला आएगा। कौन सा फॉर्मूला होगा, ये होगा root under cos inverse x y minus root under one minus x square into root under one minus y square. ठीक है, अब tan inverse x plus tan inverse y, inverse tan inverse x minus tan inverse y में एक ही फॉर्मूला आएगा। क्यों? Because इसको ए बोलेंगे, इसको बी बोलेंगे, तो ए माइनस बी का रेंज क्या है, minus pi by two to pi by two, जो कि टेन इनवर्स के प्रिंसिपल रेंज में आ रहा है, तो उसमें एक फॉर्मूला होगा, ये फॉर्मूला याद करना है। फिर sine inverse minus sine y, इसमें भी एक फॉर्मूला होगा, because a minus b minus pi by two to pi by two है, जो कि साइन इनवर्स के प्रिंसिपल रेंज में आ रहा है। बट इस बार यहाँ कॉस इनवर्स में दो फॉर्मूला आ जाएँगे, एक होगा cos is equals to this when x y x is less than equals to y, यहाँ कोई कंडीशन नहीं है, यहाँ भी कोई कंडीशन नहीं है, यहाँ भी कोई कंडीशन नहीं है, ठीक है। और यहाँ पे जो कंडीशन है वो क्या है, cos inverse x minus cos inverse y का value minus cos inverse this when x is greater than equals to y, और ये क्या होगा when x is less than equals to y. तो ये फॉर्मूला याद करो, इतने फॉर्मूला आठ नाइन फॉर्मूलाज हैं, इस नाइन फॉर्मूला से तुम inverse trigonometric function के एक एक प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। नाइन मत बोलो, एक्चुअल में सिक्स ही बोलो। ये जो सेवन एट नाइन है ये बस बाकी पिछले वाले फॉर्मूलाज का डिराइव रिजल्ट है, ठीक है। इसमें कुछ एज सच याद करने की जरूरत नहीं। ये टू साइन इनवर्स एक्स ये कहाँ से आया, इसमें साइन इनवर्स वाई को तुम क्या बोलो, साइन वाई को तुम एक्स बोल दो, यहाँ पे वाई की जगह क्या डाल दो, एक्स डाल दो, तो क्या हो जाएगा sine inverse x plus sine inverse x, two sine inverse x हो जाएगा। यहाँ भी वाई की जगह एक्स डाल दो, तो देख लो यहाँ भी दो फॉर्मूला बनेगा ना, अगर तुमने y की जगह x डाला तो टू साइन इनवर्स एक्स के दो फॉर्मूलाज बनेंगे। यहाँ पे अगर हमने y की जगह x डाला तो क्या हो जाएगा, x root under one minus y square, यहाँ भी y की जगह x डाला तो x root under one minus y square, तो ये क्या हो जाएगा two x root under one minus y square, तो ये आ गया two x root under one minus y square. यहाँ पे अगर तुम x की जगह y डालोगे तो क्या होगा, two x square is less than equals to one, तो x square is less than equals to one upon two, तो x is less than equals to one by root two, ठीक है।
X क्या हो जाएगा? Less than equals to one by root two. यहाँ भी अगर तुम एक्स की जगह वाई डालोगे तो ये क्या हो जाएगा? Two x root under one minus y square, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? X is greater than equals to one by root two, ये फॉर्मूला बन जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कॉस इनवर्स एक्स वाले में तुम इसमें वाई की जगह एक्स डालोगे तो ये क्या हो जाएगा? X square minus two root under one minus x square, ये बन जाएगा। सॉरी, वाई की जगह अगर तुमने एक्स डाला तो टू कॉस इनवर्स एक्स यहाँ बन गया, यहाँ वाई की जगह एक्स डालोगे तो एक्स स्क्वायर, यहाँ वाई की जगह एक्स डालोगे तो क्या हो जाएगा? Root under one minus x square. ठीक है ना, तो ये देख लो two x square minus one, चलो मैं डाल के दिखा दे रहा हूँ, ये हमारे पास आ रहा है ना, ऐसे देखो, ये इसकी जगह हमने y की जगह x डाला तो ये क्या हो गया? टू कॉस इनवर्स एक्स, और ये क्या हो गया? कॉस इनवर्स y की जगह, तो ये तो एक्स स्क्वायर माइनस ये क्या हो गया? Root under one minus x square, root under one minus x square, तो ये क्या हो गया? Cos inverse x square minus, ये तो है हो जाएगा one minus x square, square root cancel हो जाएगा, तो ये क्या हो गया? कॉस इनवर्स, ये माइनस एक्स स्क्वायर ऐड हो जाएगा तो two x square minus one, तो यही हो रहा है। ठीक है, two x square minus one. अब यहाँ पे इस फॉर्मूले में ये प्लस वाला है ना, इसमें तुम y की जगह x डालो तो टू टेन इनवर्स एक्स के फिर कितने दो फॉर्मूलाज आ जाएँगे। ये तो हमें पता है x और y अगर वन है तो ये तो पाई बाई टू होगा। अगर तुमने x की जगह y की जगह x डाला तो क्या होगा? Two x upon one minus x square, when x square is less than one, जब एक्स स्क्वायर का वैल्यू अगर वन से छोटा है, इसका मतलब क्या होगा? X is less than one, ये फॉर्मूला आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे तुम y की जगह x डालो तो क्या हो जाएगा? Two x upon one minus x square, when x square is greater than one, तो x square greater than one होगा तो क्या होगा? When x is greater than one. ठीक है, ये एक फॉर्मूला आ गया। और x का वैल्यू अगर वन के इक्वल है, यहाँ पे अगर तुमने x का वैल्यू वन डाल दिया तो क्या हो जाएगा? फिर ये पाई बाई टू हो जाएगा। ठीक है, कैसे? टेन इनवर्स वन क्या होता है? Pi by four, two into pi by four क्या हो जाएगा? Pi by two. तो कहने का ये मतलब है ना कि तुम इन सारे फॉर्मूलाज को रट जाओ, उसके बाद बाकी किसी भी बुक में अगर तुम्हें कोई एक्स्ट्रा फॉर्मूला दे रखा है, किसी फॉर्मूले को याद करने की जरूरत नहीं है। One two three four five six, ये six seven eight nine, nine formula याद रखो। बस होगा क्या कि देखो फॉर्मूला बाकी बुक में एक्स्ट्रा क्यों हो गया है, क्योंकि वो Sine inverse x plus sine inverse y, कभी बोलेंगे कि इसमें x less than zero है and y greater than zero, तो उससे काफी कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाता है, काफी सारे कंडीशंस वगैरह आ जाते हैं। हमने अपने कैलकुलेशन को आसान इसलिए क्यों कर लिया कि हमें कभी भी अगर sine inverse x plus sine inverse y में अगर x negative दिख गया ना, तो उसको हम पहला काम करेंगे पॉजिटिव बना लेंगे, ठीक है, उसके बाद ही फॉर्मूला लगाएँगे। तो x और y को पॉजिटिव बनाने से हमारे समझो कि 90% फॉर्मूला खत्म हो गया, because जो बाकी 90% जो फॉर्मूला है ना, बस इसी पे खेल कर रहा है कि x negative होगा y positive होगा तो ये होगा, फिर x y negative होगा x positive होगा तो ये होगा, बट हमें उसकी जरूरत ही नहीं है। अगर x negative है और y positive है, जो निगेटिव है उसको माइनस से मल्टीप्लाई करके पॉजिटिव बना लेंगे। मान लो लिखा हुआ है sine inverse minus one upon root two, suppose that ऐसा लिखा है, अगर यह बोल रहा है कि साइन इनवर्स माइनस एक्स बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि एक्स निगेटिव है तो कोई बात नहीं, एक्स निगेटिव है तो कोई दिक्कत नहीं है, एक माइनस यहाँ बाहर किया, एक साइन इनवर्स यहाँ किया, एक माइनस एक्स यहाँ लगा दिया। अब ये चीज, ये और ये तो एक ही बात लिखा हुआ है, बट उससे बेनिफिट क्या हो गया कि ये साइन इनवर्स का जो ये आर्गुमेंट हो गया ना, ये पॉजिटिव हो गया। अब इसको पॉजिटिव किया तो हमारे सारे फॉर्मूला ही खत्म हो गए। इसी छह फॉर्मूले से हम अब क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अब कुछ बेसिक क्वेश्चंस है, इसको देख लेते हैं। ये नाइन फॉर्मूलाज याद कर लो, और फिर जैसा मैं बोल रहा हूँ बाकी किसी बुक में कोई फॉर्मूला दे रखा है इनवर्स का, उसको याद करने की जरूरत ही नहीं है। ये छह और तीन नाइन फॉर्मूलाज याद कर लो, सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएँगे, ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और एक्स्ट्रा जो फॉर्मूला है उसको याद करना सिर्फ एनर्जी और अपना माइंड वेस्ट करना, और कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ note one, try to calculate the result in the form of T inverse x. हाँ, इसमें क्या बोला जा रहा है कि अगर मान लो ना कि सपोज that ऐसे तुम्हारे पास कोई कैलकुलेशन करने के लिए आ जाए, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है नोट में जो लिखा हुआ है। मान लो कि तुम्हें कुछ इस टाइप का रिजल्ट बोला, इसको इवेलुएट करो, sine inverse x plus tan inverse x को इवेलुएट करने के लिए बोले, तो तुम्हें क्वेश्चन किसमें कोशिश करना चाहिए। अच्छा, हमारे पास जो फॉर्मूला है वो तो या तो साइन इनवर्स में हो, या तो sine inverse x plus minus sine inverse y का फॉर्मूला हमें पता है, या तो cos inverse x plus minus cos inverse y का फॉर्मूला पता है, या तो हमें tan inverse x plus minus tan inverse y इसी का फॉर्मूला पता है। ऐसा तो हमें नहीं फॉर्मूला पता है ना, sine inverse x plus cos inverse x, ये तो फॉर्मूला नहीं पता है। तो अगर मान लो कि ऐसे बोले इसको कैलकुलेट करो, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इस tan इनवर्स को साइन इनवर्स में कन्वर्ट करके भी फॉर्मूला लगा सकते हैं, या फिर इस साइन इनवर्स को tan इनवर्स में भी कन्वर्ट करके फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो क्या बेटर होगा? बेटर होगा कि तुम साइन इनवर्स एक्स को tan इनवर्स में कन्वर्ट करो। कैसे? वही चीज, साइन इनवर्स एक्स को अल्फा मान लिया, एक्स और वाई को तो मैं बोल ही रहा हूँ कि जब भी फॉर्मूला लगाना है तो एक्स और वाई को पॉजिटिव कर लो, पहला काम कर लो, ठीक है। तो अगर मान लो एक्स निगेटिव है तो यहाँ माइनस मल्टीप्लाई किया है कि यहाँ माइनस मल्टीप्लाई करके पॉजिटिव बना लिया। तो पॉजिटिव बनाने के बाद साइन इनवर्स एक्स को अल्फा बोला तो एक्स का वैल्यू आ गया साइन अल्फा। फिर यहाँ से ट्रायंगल बना के इसको अल्फा बोला, यहाँ से ट्रायंगल बना के क्या निकाल लिया, टेन इनवर्स एक्स निकाल लिया, ठीक है ना। क्यों मैं बोल रहा हूँ कि कोशिश करो कि टेन इनवर्स में कैलकुलेट करना, उसके पीछे रीजन ये है कि जो साइन इनवर्स और कॉस इनवर्स का जो फॉर्मूला है ना उसमें रूट इन्वॉल्व है, ठीक है। तो रूट से क्या होगा कि बिना बात का कैलकुलेशन कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, ठीक है। और टेन इनवर्स तो सिंपल सिंपल है, उसमें कोई रूट वूट है नहीं। तो अगर तुमने टेन इनवर्स में कैलकुलेट करके अगर तुमने सॉल्व करने की कोशिश की तो आसानी से सॉल्व हो जाएगा। ऐसे तो साइन इनवर्स में भी आंसर आ जाएगा बट कॉम्प्लिकेटेड होगा। इसीलिए बोला जा रहा है कि try to calculate the result in the form of tan inverse x, ठीक है। कब? जब दो इनवर्स अलग अलग inverse trigonometric function में है तो हमारे लिए ये ट्राई करना चाहिए कि हम टेन इनवर्स में कैलकुलेट करें, ठीक है। अब आ जाओ no question number one, simplify. Simplify क्या बोला है, sine inverse two by three plus sine inverse four by five, इसको सिंप्लीफाई करो। तो सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक तो फॉर्मूला याद रखना होगा। फॉर्मूला याद रखने के बाद तुम्हें करना क्या है कि फिर हमें फॉर्मूला का कंडीशन चेक करना होगा। दो फॉर्मूला है ना साइन इनवर्स में, तो दोनों का कंडीशन चेक करना होगा। तो कंडीशन क्या होता है, x square plus y square less than equals to one और greater than equals to one, यही चेक करते हैं। तो x square plus y square देखा तो ये हमें मिल गया ग्रेटर देन वन, तो ग्रेटर देन वन है तो पाई माइनस वाला फॉर्मूला लगेगा। तो sine inverse two by three plus sine inverse four by five क्या होगा, pi minus sine inverse x root under one minus y square plus y root under one minus x square. तो इसको कैलकुलेट करो, ये तो शायद कर चुके हैं शायद, ये तो ऐसे ही है, ठीक है। अब sine inverse x minus sine inverse y का फॉर्मूला क्या होता है, एक ही फॉर्मूला होता है। अब इसको याद कैसे रखना, because A minus B क्या होता है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में होता है, और माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में साइन इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज होता है। तो sine inverse x minus sine inverse y में तो कोई कंडीशन ही नहीं चेक करना है, इसका एक ही फॉर्मूला है, sine inverse x root under one minus y square minus y root under one minus x square. तो x root under one minus y square किया प्लस, अच्छा कुछ गड़बड़ कर दिया क्या, ये प्लस प्लस नहीं यार, ये माइनस है यार, ये माइनस है। साइन इनवर्स का क्या होता है formula, x root under one minus y square minus y root under one minus x square. एक ही फॉर्मूला होता है sine inverse x minus sine inverse y का। देखो प्लस में साइन प्लस की बात कर रहा हूँ, प्लस में साइन इनवर्स और टेन इनवर्स के दो फॉर्मूलाज होंगे और कॉस इनवर्स के एक फॉर्मूला होंगे, और माइनस में साइन इनवर्स और टेन इनवर्स के एक फॉर्मूला होंगे और कॉस इनवर्स के दो फॉर्मूलाज होंगे। बस ये याद रखना है। याद कैसे होगा? प्रिंसिपल रेंज से। ए प्लस बी जीरो से पाई के बीच में, जो कि कॉस इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज है, तो प्लस वाले में कॉस इनवर्स का एक फॉर्मूला होगा, साइन इनवर्स टेन इनवर्स के दो फॉर्मूलाज होंगे। और माइनस ए माइनस बी क्या होता है? Minus pi by two to pi by two, जो कि साइन इनवर्स और टेन इनवर्स का प्रिंसिपल रेंज है। तो ए माइनस बी का जो फॉर्मूला होगा उसमें टेन इनवर्स और साइन इनवर्स के एक फॉर्मूला होंगे, बट कॉस इनवर्स के दो फॉर्मूलाज हो जाएँगे। तो यहाँ तो साइन इनवर्स में माइनस है तो एक ही फॉर्मूला होगा, सीधे आंसर आ गया, इसमें कोई कंडीशन ही नहीं चेक करना है। अब प्लस में है और कॉस में है, प्लस में है और कॉस में, तो प्लस में कॉस में क्या होगा? एक ही फॉर्मूला होगा और कोई दिक्कत ही नहीं है। बट यहाँ पे क्या है देखो, एक ही फॉर्मूला होगा, लेकिन कब होगा? जब हम लोग उसके ट्रिग्नोमेट्रिक का जो ये कॉस इनवर्स का जो आर्गुमेंट होगा उसको हम पॉजिटिव बना लेंगे। तो हमें पता है कि sine of sine inverse minus theta क्या होता है? Minus sine inverse theta, and cos inverse of minus theta क्या होता है? Pi minus cos inverse theta. तो इसको पहले आर्गुमेंट को हमने पॉजिटिव ऐसे बना लिया, पाई माइनस कॉस कर लिया, अब यहाँ पे पाई कर दिया, अब ये cos inverse x minus cos inverse y. अब यहाँ पे गड़बड़ हो गया, यहाँ पे ए माइनस बी का फॉर्मूला लगेगा, cos inverse A minus cos inverse B का। तो cos inverse A minus cos inverse B में कॉस इनवर्स के क्या हो जाएँगे? ए माइनस बी क्या होगा? Minus pi by two to pi by two. तो इसमें क्या होगा? इसमें कॉस इनवर्स के दो फॉर्मूलाज हो जाएँगे। तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा? पहला वाला फॉर्मूला, ये जो बताया ना अभी, जैसे ये देखो दो फॉर्मूलाज हो गए ना, cos inverse x minus cos inverse y के। बट इसमें क्या है हमारा, x is less than equals to y है और x is greater than equals to y है, यही है ना कॉस इनवर्स में। तो देख लो, तो एक्स is यहाँ पे क्या है, वन अपॉन फोर और थ्री अपॉन फोर। तो वन अपॉन फोर में क्या है, कौन बड़ा है? ऑब्वियस सी बात है कि वन अपॉन फोर बड़ा है, तो x is greater than equals to y, ये वाला कंडीशन है, x is greater than, sorry one upon four तो छोटा है ना, थ्री अपॉन फोर बड़ा है, तो x is less than y वाला कंडीशन है ना। इसमें वन अपॉन फोर लेस है ना, ये तो एक क्वार्टर है, ये तीन क्वार्टर है, तो एक क्वार्टर छोटा होगा ना तीन क्वार्टर से, तो इसका मतलब क्या होगा कि x is less than y है, तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा? ये फॉर्मूला लग जाएगा, कौन सा, ऊपर वाला ये फॉर्मूला लग जाएगा, सीधे cos inverse x y plus root under one minus x square plus into root under one minus y square, ठीक है, तो ये फॉर्मूला लग गया।
तो यही हो गया। ये तो पाई कहाँ से आया? ये पाई formula से नहीं आया। पाई इसको हमने निगेटिव कॉस इनवर्स के आर्गुमेंट को निगेटिव से पॉजिटिव किया, वहाँ से पाई आया। पाई को जब हमने अलग किया तो यहाँ देखने में लग रहा है कि cos inverse x plus cos inverse y का formula लगेगा। बट एक्चुअल जब इसको हम सॉल्व करने गए तो हमें क्या मिल गया? Cos inverse x minus cos inverse y का formula, जिसमें हमारा x is less than y है तो ऊपर वाला formula लगा दिया। इसको अपना कैलकुलेट करोगे तो ये आंसर आ जाएगा। अब आ जाओ फोर्थ पॉइंट में, फोर्थ क्वेश्चन में। Tan inverse one plus tan inverse two plus tan inverse three, इसका हमें वैल्यू चाहिए। ठीक है तो tan inverse one तो पाई बाई फोर होता है, वो तो लिख दिया। अब यहाँ पे tan inverse two plus tan inverse three plus में है तो tan inverse का दो formula है। ठीक है, दो formula में क्या है ये देख लो। प्लस में tan inverse के दो formula है ना, प्रोडक्ट अगर वन से छोटा है तो ये formula, प्रोडक्ट अगर वन से बड़ा है तो पाई प्लस है, इसका प्रोडक्ट वन से बड़ा है, देख लो टू इंटू थ्री वन से बड़ा है तो कौन सा formula लगेगा, ये वाला पाई प्लस this, तो लग गया pi plus this, a pi plus tan inverse a plus b upon one minus a into b, तो pi plus pi by four five pi by four, इसका वैल्यू क्या आया? Tan inverse five upon minus five, तो क्या होता है? Tan inverse minus one, तो tan of minus theta is minus tan theta, तो यहाँ माइनस वन को यहाँ कर दिया, तो ये tan inverse one क्या हो गया? पाई बाई फोर, यहाँ डाला तो क्या हो गया? पाई आंसर हो गया, सिंपल सा है। ठीक है, अब कुछ टर्म्स है जिसको हमें याद रखना है, ये मेमोराइज कर सकते हो तो अच्छी बात है, नहीं कर सकते हो तो भी अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट लॉजिकली समझ लो क्या है। यहाँ पे पहला रिजल्ट क्या बोल रहा है कि tan inverse one plus tan inverse two plus tan inverse three का वैल्यू पाई होगा, ये फर्स्ट रिजल्ट है। ठीक है, कहाँ से आया ये अभी हमने प्रूफ किया, ये क्या ना tan inverse one plus two plus three pi proof किया ना अभी हमने, तो उसको बोला जा रहा है कि आपको ये रट जाओ, tan inverse one plus tan inverse two plus tan inverse three का वैल्यू पाई होता है। ठीक है, फिर हमें पता क्या है कि अगर tan inverse x लिखा हो और x positive है तो उसको हम लिख सकते हैं cot inverse one upon x, और cot inverse x लिखा और x positive है तो उसको लिख सकते हैं tan inverse one upon x। ये हमें रिजल्ट पता है। तो इसमें हमने क्या किया, वन का रेसिप्रोकल तो वन होगा, तो ये तो cot inverse one आ गया। इस tan inverse two को क्या लिख सकते हैं, cot inverse one upon two, और इस tan inverse three को क्या लिख सकते हैं, cot inverse one upon three, ये भी पाई के इक्वल हो गया। ठीक है, because tan inverse x is equal to cot inverse one upon x और cot inverse x is equal to tan inverse one upon x, ये कब ट्रू है, when x is positive. तो यहाँ से हमें एक रिजल्ट क्या मिला, cot inverse one plus cot inverse one upon two Plus cot inverse one upon three is equals to pi, ये रिजल्ट आ गया, ठीक है। अब फिर क्या है, कॉट इनवर्स वन को क्या लिख सकते हैं, pi by two minus tan inverse one. Tan inverse x plus cot inverse x क्या होता है, पाई बाई टू होता है ना, तो कॉट इनवर्स वन को हम क्या लिख सकते हैं, pi by two minus tan inverse one. इस cot inverse one upon two को क्या लिख सकते हैं, pi by two minus tan inverse one upon two. इस cot inverse one upon three को क्या लिख सकते हैं, pi by two minus tan inverse one upon three. ये किसके इक्वल होगा, पाई के। रीअरेंज किया तो हमें क्या मिल गया, tan inverse one plus tan inverse one upon two plus tan inverse one upon three is equals to pi by two. ये भी रिजल्ट आ गया। फिर अब इस tan inverse वन को कॉट इनवर्स वन में चेंज, कॉट इनवर्स में चेंज करेंगे तो tan inverse वन तो कॉट इनवर्स वन हो गया, but tan inverse one upon two cot inverse two हो गया, और tan inverse one upon three cot inverse three हो गया, ये भी पाई बाई टू के इक्वल हो गया। ये सारे रिजल्ट अगर नहीं याद करना चाहते हो तो ये जो रेड कलर से लिखा है ना, सिर्फ इस रिजल्ट को याद कर लो, इसी रिजल्ट से सेकेंड, थर्ड और फोर्थ डिराइव हो जाएगा, ठीक है। तो इसको समझ जाओ करना क्या है। अच्छा, अब आ जाओ question number, question number one में। अब यहाँ पे एक्चुअल में क्या है कि देखो क्या है, क्या बोल रहा है, find x if tan inverse three plus tan inverse four is equal to cos inverse x, तो x का वैल्यू निकालो। हमें पता है कि tan inverse x plus tan inverse y, अगर एक्स वाई वन से ग्रेटर हो तो फॉर्मूला क्या लगता है, pi plus tan inverse x plus y upon one minus x y. तो यहाँ पे तो एक्स वाई मतलब थ्री इंटू फोर, तो ये वन से ग्रेटर है, तो ये फॉर्मूला लग गया पाई प्लस this. इसको हमने सॉल्व किया तो क्या मिल गया, pi plus tan inverse seven upon minus eleven, और tan inverse minus theta क्या होता है, माइनस tan inverse theta, तो ये क्या हो गया, pi minus tan inverse seven upon eleven. तो कॉस इनवर्स एक्स का वैल्यू क्या हो गया, pi minus tan inverse seven upon eleven, ये हो गया ना। हमें किसका वैल्यू चाहिए, एक्स का वैल्यू चाहिए, तो हमें कॉस इनवर्स क्या मिला, ठीक है, 90 के बाद 91 पेज। तो कॉस थीटा को हमने क्या बोला, सेवन अपॉन इलेवन आ रहा है ना, ये देखो, इसको हमने थीटा बोला, इसको ना हमने थीटा बोला, tan inverse seven upon eleven को थीटा बोला, तो tan theta क्या आ गया, seven upon eleven, tan theta perpendicular आ गया सेवन और बेस आ गया इलेवन, तो हाइपोटेनस आ गया वन सेवेंटी, तो यहाँ से कॉस थीटा क्या आ गया, eleven upon root under one seventy, तो थीटा का वैल्यू क्या हो गया, tan inverse seven upon eleven, और यही थीटा का वैल्यू हो गया cos inverse eleven upon root under one seventy. तो यहाँ पे cos inverse x pi minus, इसको हमने किससे रिप्लेस कर दिया, इससे रिप्लेस कर दिया यहाँ पे, तो pi minus cos inverse one eleven upon root under one seventy तो pi minus cos theta sorry pi minus cos inverse theta क्या होता है? कॉस इनवर्स माइनस थीटा होता है। ये फॉर्मूला होता है ना? कॉस इनवर्स माइनस थीटा क्या होता है? ये होता है ना pi minus cos inverse theta. अच्छा एक बात तो तुम्हें पता होगा कि अगर x is equals to y given हो तो कोई भी trigonometric function अगर एंगल इक्वल हो तो उस एंगल पे कोई भी trigonometric function का वैल्यू सेम होता है। अगर मैं लिख दूँ pi by four is equals to pi by four, अब यहाँ पे sine cos tan cos x cot कुछ भी अप्लाई कर दो, रिजल्ट तो ट्रू आएगा। एंगल सेम है तो उस पर trigonometric function का वैल्यू सेम होगा। बट अगर मैं ऐसे बोल दूँ कि टेन एक्स अगर टेन वाई के इक्वल है तो इसका मतलब एक्स वाई के इक्वल है, तो यहाँ पे गड़बड़ है। ये यहाँ से यहाँ नहीं जा सकते हो, ये नहीं जा सकते हो, बट यहाँ से यहाँ हमेशा जा सकते हो। This is always true, इसको याद रखना है। तो यहाँ पे मैं क्या बोल रहा हूँ कि हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास आ गया pi minus cos inverse eleven upon root under one seventy. तो इसको मैंने क्या बोला, cos inverse pi pi minus cos inverse theta is cos inverse minus theta, तो कॉस इनवर्स माइनस कर दिया, minus eleven upon root under one seventy. अब क्या हो गया, ये कॉस इनवर्स एक्स और ये कॉस इनवर्स, ये तो दो एंगल सेम दे रखा है ना, तो हम लोग अगर दो एंगल सेम दे रखा है तो उसको हम क्या कर सकते हैं, देखो ये क्यों ट्रू नहीं है, यहां से यहां क्यों नहीं जा सकते, यहां से यहां तक जा नहीं सकते, because ये जो tan इनवर्स और tan इनवर्स वाई है ना, ये many one many one onto function है, ठीक है। बट inverse trigonometric function तो बाइजेक्टिव फंक्शन है, तो वन वन फंक्शन है, ठीक है। अगर कोई फंक्शन वन वन हो, अगर मान लो कि टेन एक्स हमारा वन वन फंक्शन होता, बाइजेक्टिव फंक्शन होता, टेन एक्स तो अपने नेचुरल डोमेन में और को डोमेन में क्या है, many one into many one onto function है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि अगर इसको तुम ऐसे देखो, ये यहां से ट्रू नहीं है, बट अगर कोई बाइजेक्टिव फंक्शन होगा, मान लो कि अगर मैंने एफ एक्स कोई बाइजेक्टिव फंक्शन लिया और इसको फिर मैं ऐसे बोल सकता हूं, अगर एक्स वन एक्स टू के इक्वल होगा तो एफ एक्स वन भी एफ एक्स टू के इक्वल होगा। ये तो कंडीशन चाहे बाइजेक्टिव हो या नहीं हो, दोनों के लिए ट्रू है। बट यहां से यहां भी जा सकते हो अगर फंक्शन बाइजेक्टिव है तो, यहां से यहां बिल्कुल जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहां से यहां हम जनरली क्यों नहीं जाते हैं, because function many one होता है, तो जरूरी नहीं कि एक्स वन एक्स टू के इक्वल हो।
समझ में आ रही है बात? तो हमारा f of x one f of x two के इक्वल हो, ये बात हमेशा ट्रू नहीं है। Because ऐसा भी हो सकता है कि एक्स वन एक्स टू दो डोमेन का दो डिफरेंट पॉइंट हो, अगर फंक्शन मेनी वन है। ऐसे देखो ना, साइन एक्स फंक्शन है, ऐसे लाइन ले लो, कितने जगह कट करेगा। यहाँ अगर मान लो अल्फा है, ये बीटा है, तो अल्फा तो बीटा के इक्वल नहीं है ना, नहीं है ना equal, but sine alpha sine beta के इक्वल है ना, साइन अल्फा साइन बीटा के इक्वल है ना। तो अगर मैं बोलूं कि साइन अल्फा साइन बीटा के इक्वल है implies alpha is equals to beta, तो गड़बड़ हो गया ना, यहाँ पे तो अल्फा बीटा के इक्वल नहीं है। बट अगर ये साइन फंक्शन बाइजेक्टिव फंक्शन होता तब ऐसे से ऐसे जाओ या यहाँ से यहाँ जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, कॉस इनवर्स तो हमारा क्या है, एक बाइजेक्टिव फंक्शन है, तो फिर कोई बात नहीं है, कॉस, कॉस इनवर्स एक्स ये बराबर लिखा है तो फिर एक्स को हम यहाँ बोल सकते हैं, इसके इक्वल आंसर हो गया, ठीक है।